अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं Khan Nazmi Sharif, welcome to FH2 classes. Friend, आज की इस वीडियो में हम लोग साइंस के क्वेश्चन बैंक की जो सीरीज़ हमारी चल रही है उसका सिक्स पार्ट आज हम लोग करेंगे। इस पार्ट में जितने भी क्वेश्चंस हो सकते हैं उतने ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस कवर करने की मैं कोशिश करूँगी। फाइव पार्ट ऑलरेडी हमारे अपलोड हो चुके हैं, जिन लोगों ने वो नहीं देखे हैं वो FH2 classes पर जाकर साइंस क्वेश्चन बैंक अगर आप सर्च करते हो तो आपकी, आपको उसकी प्लेलिस्ट मिल जाएंगी, जहां पर पांच वीडियोस ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। आज की जो वीडियो है ये हमारी सिक्स्थ है, इसमें आज हम लोग कुछ क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो देखिए आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन क्या है हमारा, नबातात के हवादार हिस्सों से पानी के बुखारात खारिज होने का अमल क्या कहलाता है। यानी नबातात के जो हवादार हिस्से होते हैं जहाँ से हवा आ, आर, आर पार हो सकती है, ऐसे हिस्सों से जो पानी के बुखारात खारिज होते हैं वो अमल को क्या कहते हैं, तो इसे अमल सिरियान कहते हैं। ओके, यानी जैसे नबातात के ऊपर हमको पानी के बारीक बारीक बूंद नज़र आते हैं या वहाँ से पानी खारिज होता है उसके जो सुराख होते हैं उसमें से, तो इस अमल को क्या कहा जाता है, इस प्रोसेस को अमल सिरियान कहा जाता है। इंसानी गुर्दे की शक्ल कैसी होती है, तो काजू के जैसी होती है। इंसानी गुर्दे की शक्ल यानी जो किडनी है उसकी शक्ल कैसी होती है, काजू नुमा होती है, काजू की शेप में होती है। इंसानी गुर्दे तकरीबन लंबा, इंसानी गुर्दे की तकरीबन लंबाई कितनी होती है, तो 10 से 12 सेंटीमीटर तक की जो है हमारे गुर्दे की लंबाई होती है। ओके, अमल तौलीद की दो किस्में कौन सी हैं, तो अमल तौलीद की दो किस्में कौन सी है, एक गैर जिनसी तौलीद है और एक जिनसी तौलीद है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, पौधों की अफजाइश का जदीद तरीका क्या कहलाता है, तो इसे टिश्यू कल्चर या नसीज परवरी कहते हैं। यानी पौधों की जो अफजाइश है, जो उनका हम उसको पालते हैं, पौधों को जो उसकी देखभाल करते हैं, तो उसका जो जदीद तरीका है उनकी अफजाइश का, या उनकी क्या कहेंगे उसको, जैसे आ, पौधों की जो नस्लें हैं वो बढ़ाने का जो तरीका है, तो उसे टिश्यू कल्चर या नसीज परवरी कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एक ही किस्म के दो तनों के खशबे का तब्दीली इज्तिमा क्या कहलाता है, तो इसे ग्राफ्टिंग कहते हैं। यानी एक ही किस्म के अगर दो तने हैं तो इनकी जो तब्दीली होती है, तबद्दुली होती है, तो उसको क्या कहते हैं, ग्राफ्टिंग कहते हैं। नर और मादा ज़वाजों के मिलाप से जख्ता बनने के अमल को क्या कहते हैं, तो इसे अमल बार आवरी कहते हैं। अब देखिए क्या है, नर ज़वाजे को क्या कहते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, स्पर्म या मनी कहा जाता है। ओके, नर यानी क्या, मेल, तो नर ज़वाजे को क्या कहा जाता है, स्पर्म कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए क्या है, नर और मादा दोनों ज़वाजे पैदा करने वाला जानदार क्या कहलाता है, तो इसे दो जिनसी जानदार कहते हैं। ओके, जर रेशों के ऊपरी सिरे पर क्या होता है, तो इसे ज़ेरा गोश्त होता है। यानी जर रेशों के ऊपरी सिरे पर क्या पाया जाता है, ज़ेरा गोश्त पाया जाता है। जर्द रेशों से ज़ेर कलगी पर मुंतकिल होने के ज़ीरे कलगी पर मुंतकिल होने के अमल को क्या कहते हैं? तो इसे अमल की अमल ज़ीरगी कहते हैं, यानी जो जर्द रेशों से जो ज़ीरे होते हैं वो कलगी में मुंतकिल, कलगी पर मुंतकिल होते हैं, अपनी जगह तब्दील करते हैं। तो इस अमल को क्या कहते हैं? इसे अमल ज़ीरगी कहते हैं। एक बालिग शख्स के दिमाग का वज़न कितना होता है? तो तेरह सौ से चौदह सौ ग्राम जो है वो एक जो बालिग इंसान है उसके दिमाग का वज़न होता है, ओके। इंसानी दिमाग कितने खलियात से मिलकर बनता बना होता है? तो सौ बिलियन खलियात से मिलकर एक इंसानी दिमाग बनता है। कुव्वत फ़ैसला, याददाश्त और ज़हानत का ताल्लुक दिमाग के किस हिस्से से? यानी हमारे को फ़ैसला करने की जो कुव्वत है, हमारी जो याददाश्त है और हमारी जो ज़हानत है, इसका ताल्लुक दिमाग के कौन से हिस्से से होता है? तो देखिए इसका जो ताल्लुक है हमारे बड़े दिमाग से होता है। जिसे हम बोलते हैं ना एक छोटा दिमाग और एक बड़ा दिमाग पाया जाता है, तो जो हमारी याददाश्त है, ज़हानत है, वो उसका जो ताल्लुक है वो किससे है? बड़े दिमाग से। नखाए मुस्ततिल की लंबाई कितनी होती है? तो तकरीबन तीन मिलीमीटर की जो है नखाए मुस्ततिल की लंबाई होती है। मुहीती अज़बी निज़ाम में दिमागी असाब की कितनी जोड़ियाँ होती हैं? तो बारह जोड़ियाँ जो है दिमागी असाबी निज़ाम की पाई जाती हैं। मौजूदा इंसान का साइंसी नाम क्या है? तो होमोसेपियंस जो है इंसान का साइंसी नाम है। जैसे कि आपने इसमें देखे थे जो पत्थर का ज़माना था उसके अंदर जैसे बताया गया था निएंडरथल इंसान कौन सा है, ओके, जैसे सीधी पुश्त वाले इंसान को कहा जाता है। ऐसे जो टाइप्स देखे थे उसमें जो इंसान, जो अभी की नस्ल का जो इंसान है उसे क्या नाम दिया गया था? होमोसेपियंस कहा गया था। ओके, तो इससे रिलेटेड जितनी भी डिटेल्स है अगर आपको देखना है, जैसे इंसानों के जो अलग अलग जो नेम रखे गए थे उनके अदवार के हिसाब से, तो वो आपको पाँचवीं की किताब में मिल जाएगा। ओके, आँख के किन खलियात की वजह से रंग में इम्तियाज़ होता है? तो मखरूत खलियात की वजह से हम जो है रंगों में इम्तियाज़ कर पाते हैं। इंसानी लुआब में कौन सा खामरा होता है? तो इसमें क्या होता है? टाइलिन नाम का जो है खामरा इंसानी लुआब यानी हमारे थूक में पाया जाता है। इंसानी तरकारी कौन सा हिस्सा हज़म नहीं कर सकता? तो सेलुलोजी मादा जो है वो इंसान तरकारी का, ये जो सेलुलोज नामी मादा है वो इंसान हज़म नहीं कर सकता तरकारी का। डीएनए सालमे का मॉडल किसने पेश किया था? तो वाटसन और क्रिक ने जो है डीएनए सालमे का जो मॉडल है वो पेश किया था। आरएनए की कितनी किस्में हैं? तो आरएनए की कितनी किस्में हैं? तीन किस्में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, समंदर से खाम तेल बैक्टीरियम से साफ करने का तरीका किसने ईजाद किया था? यानी जो समंदर से जो खाम तेल हासिल होता है, यानी उसमें बहुत सारी मिलावट होती है, वो प्योर नहीं होता है, उसको हमको क्या करना पड़ता है? प्यूरिफाई करना पड़ता है। तो बैक्टीरियम से प्यूरिफाई करने का जो तरीका है वो किसने ईजाद किया था? वो आनंद मोहन चक्रवर्ती ने जो है ईजाद किया था। ओके, खलाई सफ़र करने वाला पहला इंसान कौन है? तो यूरी गैगरन नामी जो इंसान है इसने सबसे पहले खला में सफ़र किया था। ओके, इसरो का फुल फॉर्म क्या है? तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जो है इसरो का फुल फॉर्म में क्या है? Indian Indian space research organisation. ATM का फुल फॉर्म क्या है? तो एटीएम का फुल फॉर्म क्या है? ऑटोमेटिक टेलर मशीन, ये जो है एटीएम का फुल फॉर्म है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, पहला सुपर कंप्यूटर कब तैयार किया गया था? तो 1975 में जो है पहला सुपर कंप्यूटर तैयार किया गया था। ओके, पहले सुपर कंप्यूटर का नाम क्या था? तो क्रेवन इसका जो है नाम था। पहला सुपर कंप्यूटर कब बना था? उन्नीस सौ पचहत्तर में, और इसका क्या नाम रखा गया था? क्रेवन इसका नाम रखा गया था। दुनिया के बहुत सारे कंप्यूटर को जोड़ने वाले जाल को क्या कहते हैं? तो इसे इंटरनेट कहते हैं, यानी जिससे दुनिया के बहुत सारे कंप्यूटर आपस में जुड़े हुए हैं। अभी अगर देखा जाए तो सिर्फ कंप्यूटर ही नहीं बल्कि हमारे मोबाइल फ़ोन वगैरह भी जुड़े हुए हैं बहुत सारे जो है। तो इस जाल को क्या कहते हैं? इंटरनेट की वजह से ही हम लोग एक दूसरे से कनेक्टेड है ना, तो इंटरनेट। थर्मामीटर में कौन सी धात इस्तेमाल होती है? तो पारे का जो है इस्तेमाल होता है थर्मामीटर के अंदर, क्योंकि पारे की जो खसूसियात है ये आम धातुओं के मुकाबले में अलग होती है। दर्जा हरारत की पैमाइश करने वाले आला को क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहा जाता है? तपिश पैमा कहा जाता है, यानी जिस आले के ज़रिए हम मालूम कर सकते हैं कि कितने डिग्री टेम्परेचर जो है अभी दर्जा हरारत हमारा चल रहा है, तो ऐसे आले को क्या कहते हैं? तपिश पैमा, क्योंकि ये तपिश नापता है। ओके, दर्जे हरारत नापने का पैमाना किसने ईजाद किया? तो सेल्सियस ने इसका जो पैमाना ईजाद किया था, इसके लिए इसको जो हम नापते हैं, जो पैमाइश लिखते हैं, वो डिग्री सेल्सियस में इन्हीं के नाम पर लिखी जाती है। जैसे पाँच डिग्री है तो आगे सेल्सियस इन्होंने ये ईजाद किया था, इसके लिए इनका नाम आगे लगाया जाता है। सीफर दर्जे हरारत पर हवा में आवाज़ की रफ्तार कितनी होती है? तो सीफर दर्जे अगर हरारत है तो आवाज़ की रफ्तार कितनी होगी? 331 मीटर पर सेकेंड, यानी 331 मीटर तक का वो एक सेकेंड के अंदर सफ़र तय कर सकती है। दो मुतसल लहरों पर मौजूद दो नुकात का दरमियानी फासला क्या कहलाता है? तो इसे क्या कहेंगे? तौले मौज कहेंगे। इकाई वक्त में पैदा होने वाली मुकम्मल लहरों की तादाद को क्या कहते हैं? तो इसे तादाद अमवाज कहते हैं, यानी इकाई वक्त में, यानी कोई ख़ास वक्त हमको दिया जाता है और उसमें जो पैदा होने वाली जो मुकम्मल लहरों की जो तादाद है उसको क्या कहते हैं? तादाद अमवाज, यानी फ्रिक्वेंसी कहा जाता है। ओके, यानी एक फिक्स टाइम में कितनी लहरें तैयार हो रही है। जैसे सपोज ये पांच लहरें अगर हमारी एक सेकंड के अंदर तैयार हुई तो मैं क्या कहूँगी इसको, ये कितनी इसकी फ्रिक्वेंसी हो गई, पाँच इसकी फ्रिक्वेंसी हो गई पर सेकंड। ओके, यानी पांच लहरें पर सेकंड जो है इसकी फ्रिक्वेंसी हो गई, फाइव वेव्स पर सेकंड। तो इसे क्या कहा जाता है? तादाद अमवाज या फ्रिक्वेंसी कहा जाता है, यानी कि एक जो दिया गया वक्त है उस वक्त के अंदर कितनी लहरें तैयार होती हैं। ज़र्रे को एक इर्तियाश मुकम्मल करने की दरकार वक्त को क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहते हैं? दौर कहते हैं। यानी किसी भी ज़र्रे को एक इर्तियाश, जैसे अगर घड़ी है सपोज, या फिर सपोज एक झूला है, ओके, एक झूला है सपोज, वो यहाँ से यहाँ तक इस तरह से जो टर्न हो रहा है ऐसा, तो एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाने के लिए वो जितना भी वक्त तय करता है तो उसे क्या कहेंगे? एक दौर उसने अपना पूरा किया, एक चक्कर अपना उसने कंप्लीट किया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, वास्ते के ज़र्रात लहरों की अशात के उमूदी हो तो कौन सी लहरें होंगी? तो इसे अर्जी लहरें कहते हैं। दौर या एहतिज़ाज़ के लिए दरकार वक्त को क्या कहते हैं? तो इसे वक्फ़ एहतिज़ाज़ कहते हैं, ओके। मसावी वक्फों में बार बार दोहराई जाने वाली हरकत को क्या कहते हैं? तो इसे दौरी हरकत कहते हैं। यानी एक ही, जैसे अभी जैसे घड़ी है, सपोज घड़ी का कांटा है, ओके, तो ये बारह बजे से अगर सपोज मिनट का कांटा निकला है तो ये पूरा एक चक्कर लगाकर वापस बारह पर आएगा, तो इसको कितना वक्त लगा पूरा एक चक्कर लगाने के लिए? साठ मिनट लगे। बार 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 उसको एक चक्कर कंप्लीट करने के लिए उतने ही मिनट लगेंगे। तो एक ही वक्फे में बार बार वही हरकत दोहराई जा रही है, तो जो कांटे की जो हरकत है, घड़ी के कांटे की हरकत, इसको हम क्या कह सकते हैं? दौरी हरकत इसे हम कह सकते हैं, ओके, क्योंकि एक ही मतलब मसावी वक्त में बार बार वही हरकत रिपीट होती है, तो इसे क्या कहते हैं? दौरी हरकत कहते हैं। ये हरकत और हरकत की किस्मों से रिलेटेड क्वेश्चन है। सिलाई मशीन की सुई की हरकत कौन सी हरकत है? तो देखिए ये भी एक किस्म की, ये एक किस्म की एहतिज़ाज़ी हरकत है। जो आ, सुई सिलाई मशीन की जो सुई है वो बार बार एक ही जगह पर आ, आती जाती है, तो इसे क्या कहेंगे हम? एहतिज़ाज़ी हरकत कहेंगे। के ई का फुल फॉर्म क्या है? तो इसको काइनेटिक एनर्जी कहा जाता है। पी ई का फुल फॉर्म क्या है? तो पी ई को क्या आ, किसे कहा जाता है? पी ई पोटेंशियल एनर्जी को कहा जाता है। कमियत और तवाज़ुन के दरमियान मसावियत का तसव्वुर किसने पेश किया? तो इसे अल्बर्ट आई सॉरी कमियत और तवानाई के दरमियान मसावियत का तसव्वुर किसने पेश किया? तो अल्बर्ट आइंस्टाइन ने जो है कमियत और तवानाई के दरमियान जो है तसव्वुर पेश किया था। कुव्वत और हटाव का हासिल ज़र्ब क्या कहलाता है? तो इसे हम काम कहते हैं, यानी जहाँ पर कुव्वत और हटाव दोनों हुआ, मतलब कुव्वत भी लगाई गई और हटाव भी हुआ, तो यानी वहाँ पर क्या हुआ, फिर काम हुआ, तो इसे क्या कहा जाता है? कुव्वत और हटाव का जो हासिल ज़र्ब है वो क्या कहलाता है? हमारा काम कहलाता है। किसी जिस्म पर अमल करने वाली कुव्वत को क्या कहते हैं? तो इसे वज़न कहते हैं, यानी हमारा वज़न। तो ये क्या रहता है? किसी जिस्म पर अमल करने वाली, यानी हमारे जिस्म पर अमल करने वाली कुव्वत है जिसकी वजह से हमें हमारा वज़न मालूम होता है। हर अमल का रद्द अमल मसावी और मुखालिफ सिमत में होता है, ये कानून किसने पेश किया? तो ये कानून न्यूटन ने पेश किया, यानी किसी भी अमल का जो रद्द अमल है वो मसावी और मुखालिफ सिमत में होगा। जैसे अगर एक बॉल है, आप इसको दीवार पर अगर मारते हैं तो वो वा, वापस आप, आपके ही पास लौट कर आएगा वो बॉल, तो मुखालिफ सिमत में जो है उसका जो ये है अमल होगा, ओके, तो उसका रद्द अमल होगा। अमल क्या है? आपने उसको दीवार पर मारे और उसका रद्द अमल क्या है, वो पलट कर आपकी ही तरफ आता है। तो ये कानून जो है न्यूटन ने पेश किया था। कमियत और रफ्तार के हासिल ज़र्ब को क्या कहते हैं? तो इसे म्यारे हरकत कहेंगे, कमियत और रफ्तार के हासिल ज़र्ब को। पानी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का वज़नी तनासुब कितना है? तो वन इज़ टू एट जो है पानी में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का तनासुब, यानी एक अगर हाइड्रोजन के ज़र्रात है तो आठ किसके हैं उसके अंदर? ऑक्सीजन के। मादा इंतहाई मुहीन ज़र्रात पर मुश्तमिल होता है, ये नज़रिया किस हिंदुस्तानी फ़लसफ़ी ने पेश किया? तो महर्षि कणाद जो है इन्होंने बताया था कि जो मादा होता है वो इंतहाई मुहीन ज़र्रात से मिलकर बनता है।
जौहर का पहला नमूना किसने और कब पेश किया? तो सर जे जे थॉमस ने सन अठारह सौ अठानवे में जो है जौहर का पहला जो नमूना है वो पेश किया था। न्यूक्लियाई जौहरी नमूना किसने पेश किया? तो इसे रुद्रफोर्ड सन उन्नीस सौ ग्यारह में इन्होंने पेश किया था। न्यूक्लियाई जौहरी नमूना, न्यूक्लियाई जौहरी नमूना किसने पेश किया था? रुद्रफोर्ड ने सन उन्नीस सौ ग्यारह में। न्यूट्रॉन की दरियाफ्त किसने और कब की थी? तो प्रोफेसर चादुक सन उन्नीस सौ बत्तीस में। देखिए साइंटिस्ट लोगों के जो नाम है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे रिलेटेड भी एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ओके, तो न्यूट्रॉन की दरियाफ्त किसने और कब की? प्रोफेसर चाडोक ने सन 1932 में की थी। कितने इलेक्ट्रॉन की कमियत एक प्रोटॉन की कमियत के बराबर होती है? तो तकरीबन 1850 इलेक्ट्रॉन की कमियत अगर हम मिलाएंगे तो एक प्रोटॉन मिलता है, यानी इलेक्ट्रॉन जो है वो हल्के होते हैं और प्रोटॉन जो है वजनी होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, मुख्तलिफ मदार में इलेक्ट्रॉन की तादाद किसने और कब दरियाफ्त की? जैसे हमने देखे थे, देखे हम लोग इलेक्ट्रॉन के अलग अलग मदार होते हैं, तो हर मदार में इलेक्ट्रॉन की तादाद किसने और कब जो है दरियाफ्त की थी? तो नेल्स बोहर ने सन उन्नीस सौ तेरह में ये दरियाफ्त किया था कि इलेक्ट्रॉन की तादाद मुख्तलिफ जवाहर मुख्तलिफ मदार में मुख्तलिफ होती है। मदारों को किन हरूफ से ज़ाहिर करते हैं? तो इसको के, एल, एम और एन हरूफ से जो है मदारों को ज़ाहिर किया जाता है। के, एल, एम, एन में इलेक्ट्रॉन की तादाद क्या होती है? तो इसके अंदर जो है इलेक्ट्रॉन की तादाद कितनी होती है, मतलब शुरुआत के मदार में दो होंगे, ज़्यादा से ज़्यादा शुरुआत में कितने होंगे? दो होंगे, उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा कितने होंगे? आठ होंगे, उसके बाद जो है अठारह होंगे और सबसे आखिरी में कितने होंगे? बत्तीस होंगे। ओके, तो ये इलेक्ट्रॉन की मदारी हिसाब से जो है तादाद दी गई है। हाइड्रोजन के कितने अहम कितने हमजा है? तो हाइड्रोजन के कितने हमजा है, यानी हाइड्रोजन की हूबहू शक्ल जो कह सकते हैं हम कितने हैं, वो तीन है। हाइड्रोजन के तीन हमजा कौन से हैं? अब कौन से हैं वो तीन? तो हाइड्रोजन, ड्यूट्रियम और टर्टियम, ये जो है हाइड्रोजन के तीन हमजा है। क्लोरीन के कितने हमजा हैं? तो क्लोरीन के सिर्फ दो ही हमजा है। कौन कौन से? अवागे अवागेडर अदद, अब ये बाद में हम देखेंगे कि क्लोरीन के कितने हम कौन से हमजा है। ओके, अब एवागेडर वो अदद क्या है? तो एवागेडर अदद क्या है? देखिए six point zero two three into ten ten raise to power twenty three है। एम के एस निज़ाम में इसरा की इकाई क्या है? तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है इसके अंदर इसकी जो इकाई है। ख़त उस्तवा पर जी की कीमत क्या होती है? तो नाइन पॉइंट सेवन एट जो है ये यूनिवर्सल है, आपको ये याद रखना है। जी की यानी ग्रेविटेशनल फोर्स की जो वैल्यू है ख़त उस्तवा पर कितनी होती है? Nine point seven eight metre per second. तमाम अमली कामों के लिए जी की कीमत क्या कहलाती है? तो नाइन पॉइंट एट मीटर सेकेंड जो है ये जी की कीमत ली जाती है। मकनातीस लोहे के अलावा और कौन से धातुओं को कशिश करता है? तो निकल और कोबाल्ट जो है इसको मकनातीस जो है वो कशिश करता है। जिस तरह से लोहे को चिटक जाता है उसी तरह से निकल और कोबाल्ट की भी तरफ वो अट्रैक्ट होता है। ओके, जिसमें के मुख्तलिफ अज़ा के तालमेल को क्या कहते हैं? तो हम आहंगी कह कहा जाती है, यानी जिसमें कि मुख्तलिफ अज़ा के दरमियान जो तालमेल पाया जाता है, जैसे हाथ को पता है कब क्या करना है, पैर को पता है कब क्या करना है, और ये सब जो है आपस में कोऑपरेशन से काम करते हैं, तो इसे क्या कहा जाता है? फिर कोऑपरेशन कहा जाता है। ग़िज़ा हज़म करने में मदद करने वाली शय को क्या कहते हैं? तो इसे हाजिम रस कहा जाता है। किसी विटामिन की कमी की वजह से मसूड़ों से खून बहता है, तो विटामिन सी की कमी की वजह से जो है वो मसूड़ों से हमारे खून बहता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एक ही वक्त में बहुत सारे लोगों को होने वाली बीमारी को क्या कहते हैं? तो इसे वबा कहा जाता है, ये तो आपको पता ही होगा। टाइफाइड और कॉलेरा जैसी बीमारियों का फैलाव कैसे होता है? तो देखिए पानी के जरिए जो है टाइफाइड और कॉलेरा के जो जरासीम है वो एक इंसान से दूसरे इंसान तक ट्रांसफ़र होते हैं। किस दर्जे हरारत पर लू लगती है? तो 45 डिग्री सेल्सियस के दर्जे हरारत पर अगर आप बाहर निकलते हैं तो आपको लू लग सकती है। लू यानी बहुत ज़्यादा गर्मी की वजह से जो प्रॉब्लम्स होती है उसे क्या कहा जाता है? लू कहा जाता है। ओके, ओ आर एस का फुल फॉर्म क्या है? तो ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन जो है ये ओ आर एस का फुल फॉर्म है। ओ आर एस कब इस्तेमाल करते हैं? तो इसे इस हाल में यानी जब दस्त या लूज मोशन वगैरह हो जाते हैं तब जो है बॉडी की जो एनर्जी है, पानी जो है वो कम होने लगता है, तो ऐसी सूरत में इस कमी को पूरा करने के लिए और बॉडी को एनर्जी देने के लिए ओ आर एस का जो है इस्तेमाल किया जाता है। मेकअप में कौन सी मिट्टी इस्तेमाल होती है? तो मुल्तानी मिट्टी जो है एज अ फेस पैक इस्तेमाल की जाती है। हवा में ऑक्सीजन का तवाज़ुन कौन बरकरार रखता है? तो नबातात जो है वो ऑक्सीजन का तनासुब बरकरार रखते हैं। कैसे? तो नबातात जो है अमल तनफ़ सॉरी शुआई तरकीब के ज़रिए जो है कार्बन डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं और ऑक्सीजन जो है वो जमा करते हैं, स्टोर करके बाद में उसको क्या करते हैं, हवा में खारिज करते हैं। ओके, तो हवा में ऑक्सीजन और तवा, का तवाज़ुन बरकरार रखना किसकी जिम्मेदारी होती है? मतलब कौन करता है ये काम? नबातात करते हैं। पत्थर से मिट्टी की दो अशारिया पाँच सेंटीमीटर की तह तैयार होने कितने साल लगते हैं? तो 800 से हज़ार साल का जो वक्फा होता है, ओनली 2.5 सेंटीमीटर जो मिट्टी की तह होती है वो तैयार होने के लिए इतना बड़ा वक्फा लगता है। पहाड़ी के ढलान बांधे गए बंद को क्या कहते हैं? तो इसे पुश्ता कहते हैं, यानी पहाड़ की जो ढलान होती है, जिसकी पहाड़ है इसकी ढलानों के ऊपर बंद बांधे जाते हैं, तो ऐसे बंद को क्या कहा जाता है? पुश्ता, पुश्ता कहते हैं। ओके, फेलपा की बीमारी किस मच्छर से होती है? तो सेल्यूक्स नामी मच्छर से जो है फेलपा की बीमारी होती है। भाप सर्द होने का अमल क्या कहलाता है? तो इसे अमल तकसीम कहते हैं, कंडेंसेशन भी कहा जाता है इसे। पानी से भाप बनने के अमल को क्या कहते हैं? तो इसे अमल तबखीर यानी इवेपोरेशन कहा जाता है। ओके, पानी से जो भाप बनने का अमल है उसको क्या कहा जाता है? इवेपोरेशन, या तो इसे उर्दू में अमल तबखीर भी कहते हैं। शलजम, गाजर और मूली क्या है? तो ये जो है जड़ें हैं। ओके, शलजम, गाजर और मूली जो है इनकी जड़ों के साथ इनको निकाल दिया जाता है, इसलिए इन्हें किस में शामिल किया जाता है? इनकी जो कैटेगरी है वो जड़ों की कैटेगरी आती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, कुत्ते की उम्र कितनी होती है? तो 16 से 18 साल जो है ये मैक्सिमम एज जो है डॉग्स की पाई जाती है। हाथी की उम्र कितनी होती है? तो हाथी की जो उम्र है वो 70 से 90 साल तक, यानी एक हाथी जो है एवरेज 70 से 90 साल तक जो है ज़िंदा रह सकता है और कुत्ते जो है 16 से 18 साल तक ज़िंदा रह सकते हैं। शुतुरमुर्ग की तकरीबन उम्र क्या है? तो शुतुरमुर्ग की तकरीबन उम्र क्या है? पचास साल है। तो देखिए इस तरह से असेंडिंग ऑर्डर में भी लगाने के लिए आपको आ सकता है कि उम्र के हिसाब से या इनके दौरे हयात के हिसाब से इनको असेंडिंग ऑर्डर में लगाओ। तो सबसे कम किसका है यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो अरसे हयात कुत्ते का है। इन इन तीनों में अभी फ़िलहाल कंपैरिजन कर रहे हैं हम, ऑल ओवर नहीं कह रही हूँ मैं, ओके। तो कुत्ते का कितना है? सोलह से अठारह। कुत्ते के बाद कौन आएगा फिर? शुतुरमुर्ग आएगा, क्योंकि उसका कितना है दौरे हयात पचास साल, यानी वो पचास साल तक ज़िंदा रह सकता है। और उसके बाद आखिर में जो है वो आएगा हाँ सत्तर से नब्बे वाला, ओके, यानी हाथी की उम्र। मक्खी की औसत उम्र क्या होती है? तो एक से चार महीने, यानी एक दिन भी हो सकती है उसकी, और एक घंटा भी, एक महीना भी, ये चार दिन जो है ये भी हो सकती है इसकी औसत उम्र। इंसान की नशोनुमा कब तक होती है? पैदाइश से लेकर पच्चीस साल तक जो है इंसान नशोनुमा पाता है, उसके बाद जो है नशोनुमा उसकी रुक जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या नबातात में नशोनुमा कब तक होती है? तो नबातात की जो नशोनुमा है इसका कोई फिक्स अरसे हयात नहीं है, ज़िंदगी भर अगर आप जितनी बार नबातात का तना काटते जाएंगे वो उतना ही बढ़ता जाएगा, यानी उसकी कोई लिमिट नहीं है, वो ज़िंदगी भर बढ़ता रहता है। समंदर के एक लीटर पानी में कितना नमक होता है? तो तकरीबन पैंतीस ग्राम होता है, जिसे ओके, यानी समंदर का एक लीटर पानी अगर आप लेते हैं और उसमें नमकीनियत अगर आप नापते हैं तो कितनी मिलेंगी आपको? थर्टी फाइव ग्राम, यानी ये इसकी एवरेज जो है सैलिनिटी है। सतह ज़मीन पर कितने फ़ीसदी पानी का हिस्सा है? तीन फ़ीसदी हिस्सा जो है सतह ज़मीन पर पानी का पाया जाता है। वो दर्जा हरारत जिस पर कोई माए ठोस बन जाए उसे क्या कहते हैं? उसे नुक्ते अमात कहते हैं, यानी ऐसा दर्जा हरारत जिस पर कोई भी माए है अगर वो ठोस बन जाती है, जैसे पानी है बर्फ़ बन जाता है, तो इसे क्या कहेंगे? नुक्ते अमात कहते हैं। ज़मीन पर मौजूद नबातात में कितने फ़ीसदी पानी होता है? तो साठ फ़ीसदी पानी जो होता है वो ज़मीन पर मौजूद नबातात में पाया जाता है। आबी नबातात में कितने फ़ीसदी पानी होता है? तो तकरीबन अठानवे फ़ीसदी जो है आबी नबातात में पानी पाया जाता है। पानी का नुक्ते उबाल कितने से डिग्री से, से कितने सेंटीग्रेड है? तो सौ सेंटीग्रेड जो है पानी का नुक्ते उबाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, खून में कितने फ़ीसदी पानी होता है? तो खून में जो है अस्सी फ़ीसदी हमारा क्या पाया जाता है? पानी पाया जाता है। हवा में नाइट्रोजन का तनासुब कितना है? हवा में नाइट्रोजन का तनासुब कितना है? सेवेंटी एट परसेंट, यानी सबसे ज़्यादा तादाद में जो है अगर हम देखेंगे तो ये हवा पाई जाती है। उसके बाद ऑक्सीजन का नंबर आता है, ऑक्सीजन कितने परसेंटेज पाया जाता है? ट्वेंटी वन परसेंट जो है वो ऑक्सीजन पाया जाता है। फिर कार्बन डाइऑक्साइड, फिर उसके बाद बाकी की जो गैसेस है नियॉन, ऑर्गन, हेलियम वगैरह, इनका तनासुब धीरे धीरे कम होता जाता है। मतलब सबसे ज़्यादा तादाद में या सबसे बड़ा जो है बड़े पैमाने पर जो नाइट्रोजन गैस पाई जाती है, उसके बाद ऑक्सीजन पाई जाती है हवा में।
ओके, फलों को पकाने के लिए किस गैस का इस्तेमाल होता है? तो एथिलीन नामी जो गैस है इसका इस्तेमाल फलों को पकाने के लिए, यानी जल्द से जल्द फल पक जाए इसके लिए किया जाता है। सदाए बाज़गश्त का इस्तेमाल करके समंदर की गहराई मालूम करने के तरीकों को क्या कहते हैं? तो इसे सोनार कहा जाता है, यानी सदाए बाज़गश्त का इस्तेमाल करके क्या किया जाता है? समंदर की गहराई मालूम की जाती है, तो इसे सोनार कहेंगे। नारियल के बीजों का इंतशार किसके ज़रिए होता है? यानी पानी के ज़रिए जो है नारियल के बीजों का जो है इंतशार होता है। ओके, क्लोरीन गैस किस रंग की होती है? तो सब्जी माइल जर्द रंग की जो है क्लोरीन गैस पाई जाती है, सब्जी माइल जर्द रंग। ओके, एरेक्टेनियम का जौहरी अदद क्या है? तो 89 जो है वो एरेक्टेनियम का जौहरी अदद है। लोहे का जौहरी वजन क्या है? तो लोहे का जौहरी वजन जो है वो पचपन अशारिया आठ चार है। ओके, एल्यूमिनियम का जौहरी वजन क्या है? तो एल्यूमिनियम का जौहरी वजन 26.98 है। सुराख बनाने वाले ड्रिल में कौन सा फौलाद इस्तेमाल होता है? तो मैग्नीज स्टील का इस्तेमाल जो है सुराख करने वाली जो ड्रिल मशीन होती है उसमें किया जाता है। तांबे का जौहरी वजन क्या है? तो 63.5 जो है ये तांबे का जौहरी वजन है। तैयारे बनाने में एल्यूमिनियम के कौन सी मखलूत का इस्तेमाल किया जाता है? तो मैग्नेलियम का जो है इस्तेमाल किया जाता है तैयारे बनाने में। तैयारे यानी कि जो सैटेलाइट्स वगैरह होती है उसे तैयारे कहा जाता है, तो उसमें क्या इस्तेमाल होता है? मैग्नेलियम होता है। तांबे की अहम कचधात कौन सी है? तो कॉपर पायराइट जो है वो तांबे की अहम कचधात है। तांबा और जस्त के आमेज़े को क्या कहते हैं? तो इसे पीतल कहा जाता है, यानी तांबा और जस्त का जो आमेज़ा होता है उसे क्या कहा जाता है? पीतल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बिजली के चूल्हे और मज़ाहिम बनाने में कौन सी धात इस्तेमाल होती है? तो इसमें जर्मन सिल्वर धात का इस्तेमाल जो है बिजली के जो चूल्हे होते हैं और मज़ाहिम जो होते हैं, बैटरी वगैरह जो होती है उसमें किसका इस्तेमाल किया जाता है? जर्मन सिल्वर का इस्तेमाल किया जाता है। तांबा और एल्यूमिनियम के मखलूत को क्या कहते हैं? तो इसे एल्यूमिनियम ब्रोंज क्या कहा जाता है, जिसमें तांबा और एल्यूमिनियम दोनों का मिक्सचर होता है उसे ब्रोंज कहा जाता है। ओके, घंटे और घंटियां बनाने में किस धात का इस्तेमाल होता है? तो घंटी धात का जो इस्तेमाल है वो घंटे और घंटियां बजाने में किया जाता है। देखिए बंदूक बनाने में किस धात का इस्तेमाल किया जाता है? तो गन मेटल नाम की जो धात होती है उसका इस्तेमाल जो है बंदूक बनाने में किया जाता है। ओके, मैग्नीज हाइपोऑक्साइड का कीमियाई ज़ाब्ता क्या है? तो M N two O seven जो है ये मैग्नीज हाइपोऑक्साइड का जो है कीमियाई ज़ाब्ता है। कच धातुओं में शामिल गैर ज़रूरी अशिया को क्या कहते हैं? तो इसे गोंग कहा जाता है, यानी कच धातुओं में जो गैर ज़रूरी अशिया मिला मि, पाई जाती है उसे गोंग कहेंगे। कच धात यानी क्या, जो प्योर धात नहीं होती है, जिसमें मिट्टी कंकर वगैरह और बहुत सारी चीज़ें मिक्स होती हैं, तो इसको क्या कहेंगे हम? कच धात कहेंगे। और कच धात में शामिल गैर ज़रूरी अशिया को क्या कहेंगे? गोंग कहेंगे। तांबा और कलई के आमेज़े को क्या कहते हैं? तो इसे कांसा कहा जाता है, यानी तांबा और कलई का जो आमेज़ा होता है, हम कहते हैं ना कि उसे हम कलई करके लाते हैं तांबे के बर्तन को, तो इस आमेज़े को क्या कहते हैं? कांसा कहते हैं। तांबे का जौहरी अदद क्या है? तो उनतीस जो है ये तांबे का जौहरी अदद है। एल्यूमिनियम का कौन सा मखलूत मकनातीसी मखलूत है? तो एल, एल्केनो मखलूत जो है वो मकनातीसी मखलूत पाया जाता है। ओके, खालसा खालसा ऑक्साइड को क्या कहते हैं? तो इसे एलुमिना कहते हैं।
बर्फ़ बनाने में किस गैस का इस्तेमाल होता है? तो अमोनिया गैस का इस्तेमाल जो है वो बर्फ़ बनाने में किया जाता है। चूल्हे के पत्थर का कीमियाई नाम क्या है? तो इसको कैल्शियम कार्बोनेट जो है चूने के पत्थर को जो कीमियाई तौर पर क्या कहा जाता है उसे कैल्शियम कार्बोनेट कहा जाता है। कैल्शियम ऑक्साइड का आम नाम क्या है? तो बूझा चूना जो है वो कैल्शियम ऑक्साइड का आम नाम है। कॉपर सल्फेट और चूने के आमेजे को क्या कहते हैं? तो देखिए क्या कहा जाता है इसे बोर्डेक्स आमेजा जो है इसे कहा जाता है। फेरस अमोनियम सल्फेट दोहरा नमक क्या कहलाता है? तो इसे मोहर का नमक कहा जाता है। ज़ियाबतीस के मरीज़ के पेशाब में शक्कर की मिकदार किससे मालूम करते हैं? तो बेनेडिक्ट का महलूल जो होता है इसके ज़रिए जो ज़ियाबतीस का जो शुगर का जो मरीज़ होता है उसके पेशाब में कितनी शुगर है ये मालूम करने के लिए बेनेडिक्ट नामी शरबत का इस्तेमाल सॉरी बेनेडिक्ट का जो महलूल है उसके ज़रिए किया जाता है। ब्लीचिंग पाउडर का कीमियाई नाम क्या है? तो कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो है वो ब्लीचिंग पाउडर का कीमियाई नाम है। ये आपको याद रखना है कि ब्लीचिंग पाउडर का कीमियाई नाम क्या है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। कैल्शियम सल्फेट का आम नाम क्या है? तो इसे आम नाम में जिप्सम कहा जाता है कैल्शियम सल्फेट को। दांत साफ करने के पाउडर और पेस्ट बना, पेस्ट में क्या इस्तेमाल होता है? तो कैल्शियम कार्बोनेट जो है वो दांत साफ करने के पाउडर में और पेस्ट में यानी हमारे टूथपेस्ट और टूथ पाउडर में जो है ये इस्तेमाल किया जाता है। सबसे ज़्यादा एरोमेटिक हाइड्रोजन हाइड्रोकार्बन कौन सा है? तो बेंजीन जो है ये सबसे ज़्यादा एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। बेंजीन का कीमियाई ज़ाब्ता क्या है? तो C H six C six और एच सिक्स जो है ये बेंजीन का कीमियाई ज़ाब्ता है। फिनॉल और एसिटिक इन हाइड्रो इन हाइड्राइड को हाइड्राइड क्या है? तो ये पेट्रोकीमियात यानी फिनाइल और एसिटिक जो है ये क्या है? पेट्रोकीमियात है। दीमक में पाए जाने वाले बैक्टीरिया कौन सी गैस तैयार करते हैं? तो मीथेन गैस जो है ये लोग तैयार करते हैं। कुदरती और दलदली गैस किसे कहते हैं? तो मीथेन को जो है कुदरती और दलदली गैस कहा जाता है। आइथीन के सालमात की लंबी जंजीर को क्या कहते हैं? तो इसे पॉलीथीन कहते हैं। एथीन के खुद अपने आप से तामुल को क्या कहते हैं? तो इसे पॉलीमराइजेशन कहा जाता है। गैस वेल्डिंग में किस गैस के शोले का इस्तेमाल होता है? तो इसमें एथिलीन नामी शोले का इस्तेमाल जो है गैस की जो वेल्डिंग है उसमें किया जाता है। ओके, तो देखिए आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम आगे के और कुछ क्वेश्चंस को कवर करेंगे। आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो दूसरों तक भी शेयर कीजिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। नेक्स्ट वीडियो आने तक मुझे दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।